Bihar stet परीक्षा के रिजल्ट से जुड़ी लाखों अभ्यर्थियों के लिए इस वक्त की बड़ी और महत्वपूर्ण अपडेट आ रही है। तीन महीने के बाद भी बिहार एसटीटी परीक्षा का जो रिजल्ट है वो बोर्ड की तरफ से अब तक जारी नहीं किया गया है और कैलेंडर के अनुसार सितंबर में दूसरी परीक्षा भी होनी थी। पिछली परीक्षा का रिजल्ट ना आ पाने के कारण दूसरी परीक्षा भी नहीं हो पाई है। एसटीटी का रिजल्ट तीन महीने के बाद भी जारी नहीं हुआ है। पाँच लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी रिजल्ट के इंतज़ार में। इसके साथ ही जो बीएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी हैं वो भी यहाँ पर अभी रुके हुए हैं। तो पूरी अपडेट विस्तार से जानेंगे और आपका जो रिजल्ट है वो कब तक आएगा उसके बारे में भी यहाँ पर बात कर ही लेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि इस टी परीक्षा के रिजल्ट से संबंधित पल पल की अपडेट आपको समय पर मिलती रहे। क्या अपडेट बताई गई है यहाँ पर, चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर बताया गया कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा का रिजल्ट अब तक जारी नहीं हुआ है। परीक्षा के तीन माह बीत चुके हैं, लेकिन पाँच लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी अब तक रिजल्ट के इंतजार में बैठे हैं। बिहार बोर्ड की ओर से जारी परीक्षा कैलेंडर के अनुसार एसटीटी प्रथम मार्च से बीस मार्च के बीच होनी थी। ठीक है, एसटीटी जो फर्स्ट परीक्षा थी वो एक मार्च से बीस मार्च के बीच होनी थी, लेकिन कुछ कारणों से इसकी डेट बढ़ा दी गई थी। उक्त परीक्षा तिथि से उक्त तिथि से परीक्षा होती तो रिजल्ट मई में ही जारी हो जाता, लेकिन बाद में पेपर फर्स्ट की जो परीक्षा थी वो अठारह मई से उनतीस मई के बीच ऑनलाइन मोड में आयोजित की गई थी। इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट है। आप जानना चाह रहे हैं कि रिजल्ट कब आएगा तो उसके बारे में भी यहाँ पर देख लेते हैं। हालांकि पहली परीक्षा का रिजल्ट नहीं होने तक नई परीक्षा की भी अभी उम्मीद नहीं है। इधर बीएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी जो शिक्षक नियुक्ति की तैयारी कर रहे हैं और अब तक एसटीटी परीक्षा नहीं दे पाए, उन्हें अभी परीक्षा का इंतज़ार और करना पड़ सकता है। ठीक है, और रिज़ल्ट अब तक नहीं आ पाया है और बोर्ड की तरफ से अभी तक कोई भी जो जानकारी है वो नहीं दी गई है कि अब जो रिज़ल्ट है वो कब आ पाएगा। पहले ये रिज़ल्ट आपका जुलाई में आने के लिए था, फिर अगस्त में, ठीक है, फिर सितंबर में आने के लिए था, सात सितंबर को आने के लिए था, लेकिन अभी तक बोर्ड की तरफ से रिज़ल्ट घोषित नहीं किया गया है। तो आप जैसे ही बोर्ड की तरफ से कोई भी अपडेट दी जाएगी हम वीडियो के माध्यम से आपको अवगत करा देंगे। तो आप लोग हमारे साथ इसी तरह से बने रहिएगा और हो सकता है कि अक्टूबर में आपका जो रिज़ल्ट है वो जारी कर दिया जाए, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा समय बीत चुका है। ठीक है, लगभग चार माह होने के लिए। तो ऐसे में उम्मीद है कि बोर्ड की तरफ से आपका जो रिज़ल्ट है वो अक्टूबर में घोषित कर दिया जाए, ताकि जितने भी अभ्यर्थी परेशान हैं उनकी परेशानी का यहाँ पर समाधान हो सके। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते होंगे एसटीटी परीक्षा कब कब हुई थी, यहाँ पर देख सकते होंगे एक से बीस मार्च को, ठीक है, और अठारह से अठारह मई से बीस जून के बीच ये परीक्षा हुई थी। ठीक है, पहले ये एक से बीस मार्च के बीच होनी थी, लेकिन अठारह मई से बीस जून के बीच ये परीक्षा हुई थी, लेकिन इसका रिजल्ट अब तक नहीं घोषित किया गया है। इसके अलावा दूसरी एसटीटी की परीक्षा दस से तीस सितंबर के बीच प्रस्तावित थी, अभी ये तो हो ही नहीं पाई है, तो इसमें रिजल्ट क्या आएगा, कुछ ही नहीं आएगा। फिलहाल इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। जैसे ही आपके रिजल्ट के बारे में कोई भी अपडेट आएगी हम वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी देंगे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हुए एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.